हाँ जी, क्या आपको कभी ऐसा लगता है कि आपने कभी ऐसा कहा है, अरे यार यहाँ कोई किसी से प्यार नहीं करता, अरे ये दुनिया बड़ी ही मतलबी है। डू यू थिंक दैट? एक बात सच सच बताओ, क्या आप खुद से अनकंडीशनली प्यार करते हो? इसका आंसर है नहीं। आप खुद से अनकंडीशनली प्यार नहीं करते तो आपको कोई हक नहीं है कि आप दूसरों से एक्सपेक्ट करो कि वो आपसे अनकंडीशनली प्यार करें। पर नेहा ऐसा तो नहीं है, हम तो खुद से बहुत प्यार करते हैं। लोग हैश टैग SELF LOVE करके हम सेल्फी पोस्ट करते हैं, हम बाहर घूमने जाते हैं तो लिखते हैं hash tag self love. That is not what real self love looks like, that is not what real unconditional love looks like. आप खुद से अनकंडीशनल प्यार नहीं करते हैं, कंडीशनल करते हैं। रीजन बीइंग, जब आप पास होते हैं ना तो उस दिन आप खुद को बड़ा ही पसंद करते हैं कि भाई क्या जीवन में अचीवमेंट कर लिया हमने, हम पास हो गए, तो वाह शाबाशी देंगे खुद को, क्या बढ़िया काम करा है मैंने। और वहीं अगर आप फेल हो जाते हैं तो आप खुद को सबसे पहले कोसते हैं, आप खुद को सबसे पहले गिल्टी और एम्बेरस्ड फील करवाते हैं कि मेरे से ये नहीं होता है, मेरे से वो नहीं होता है, मेरा दोस्त तो इतना अच्छा है। आप खुद को कंपेयर करने लग जाते हैं फेल होते ही। तो कहाँ से हुआ ये अनकंडीशनल प्यार? आप उस मोमेंट पे आप भले ही आपके साथ हो सकता है आपके पेरेंट्स आपसे डिसअपॉइंटेड हो कि आप पास नहीं हुए, हो सकता है आपका कोई दोस्त आपसे डिसअपॉइंटेड हो, या आपका गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड रिश्तेदार सो ऑन सो फोर्थ, लोग आपसे थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड हो सकते हैं कि आपका रिजल्ट आया, आप पास नहीं हो पाए। पर यार उस मोमेंट आपको तो खुद का साथ देना चाहिए था ना, क्योंकि जब उस कमरे में बैठकर आप किताबें पढ़ रहे थे तो आपने तो मेहनत करी थी ना। आप ये भूल गए कि मैंने मेहनत करी थी, एटलीस्ट कोई बात नहीं, मैं तो अपना साथ दूँगी ना उस मोमेंट। नहीं, आपने अपना साथ छोड़ दिया। फेल होते ही आप अपना साथ छोड़ देते हो बिल्कुल। आप समझते हो कि मेरे तो जीवन का कोई मतलब ही नहीं है, मेरे तो लाइफ का कोई अस्तित्व ही नहीं है, मैं तो फेल हो गई, मेरे से तो कुछ होता नहीं है लाइफ में, आई एम अ लूजर, मेरे से नहीं हो पाएगा, नहीं मैं अगली बार भी पास नहीं हो पाऊँगी। आपने खुद पे विश्वास नहीं करा यार, और आपको ये चाहिए कि दूसरे लोग आप पे विश्वास करें, वो नहीं करेंगे। अगर आप खुद पे विश्वास नहीं करेंगे तो कोई आप पर विश्वास नहीं करेगा। आप ये लिख लीजिए आज की डेट डाल के। और जिस दिन आपने खुद पे विश्वास करना शुरू कर दिया ना कि थोड़ा सा चीज़ें इधर उधर भी चली गई, पर आपने कॉन्फिडेंस से बोला कि नहीं मुझे पता है कि कहीं कुछ थोड़ा कम रह गया होगा और मेरी पूरी पूरी कैपेबिलिटी है उस चीज़ को ठीक करने की, एंड आई कम बैक और हो जाएगा मुझसे, तो लोग आप पे उस कन्विक्शन की वजह से लोग आप पर विश्वास करेंगे। लाइफ में ना चीज़ें जो होती है ना हमारे आसपास जो हो रही है वो मिरर हो रहा है एग्जैक्टली वही जो मैं अपने बारे में सोचती हूँ। workshop में ना मैं एक, एक एक्सरसाइज करवाती हूँ जहाँ पे हम सबसे सवाल पूछते हैं, तो I give them the assignment कि आप तीन चीज़ें लिखिए जो लाइफ में आपको चाहिए पर अब तक नहीं मिली हैं। सब लोग बड़ी खुशी खुशी लिखते हैं। उसके बाद नेक्स्ट सवाल होता है जिसमें अनम्यूट करके मैंने काफ़ी लोगों से पूछा, अब तक तीन हज़ार लोग अब तक अलग अलग workshop में आ चुके हैं। और सैडली जब मैं ये सवाल पूछती हूँ कि क्या आप खुद को उस चीज़ के लिए डिजर्विंग मानते हैं, सच सच बताइएगा दिल पे हाथ रख के, ninety percent people said no to it कि नहीं हम खुद को डिजर्विंग नहीं मानते।
यार ये ऐसी चीज़ है कि आपको लाइफ में कुछ चाहिए और आप खुद को ही उस चीज़ के काबिल नहीं समझते तो आपको नहीं मिलेगी। एंड then you से कि लॉ ऑफ़ अट्रैक्शन काम नहीं कर रहा है, मेरे पे कोई टेक्निक काम नहीं कर रही है, ये तो कहते हैं like attracts like exactly like attracts like जिसको लाइफ में चीज़ चाहिए वो ही खुद को काबिल नहीं समझता है तो उसको वो चीज़ कैसे मिलेगी? लाइफ की सर्कमस्टांसेस सिचुएशन लोग तो वही मिरर करेंगे ना जो आप अपने बारे में सोचते हो। आपने देखा कोई इंसान, कोई चाहे, कोई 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 ना लोग ना बहुत ज़्यादा खूबसूरत नहीं होते, ऐसे बहुत चार्मिंग नहीं है, कोई बहुत अलग उनके सींग नहीं उगे हुए हैं। But the moment they enter the room everybody look at them आपको भी कभी कभी लगता होगा किसी इंसान को देखे कि भाई इसमें ऐसा क्या है, इसको इतना कॉन्फिडेंस किस बात का है? वो उनके अंदर का जो कॉन्फिडेंस है ना, जो वो खुद अपने बारे में सोचते हैं, वो उनके ऑरा में रिफ्लेक्ट करता है। और आप मजबूर हो जाते हैं ना चाहते हुए भी उन पे कॉन्फिडेंस दिखाने के लिए। और वहीं कहीं कोई कोई बहुत अच्छी पढ़ाई कर रहा होगा, सब चीज़ें अच्छी कर रहा होगा, पर वो खुद को ही काबिल नहीं समझता है जो चीज़ें उसको चाहिए तो उस इंसान को वो चीज़ें नहीं मिलेंगी। तो प्लीज़ आप तो खुद से अनकंडीशनल प्यार करना शुरू करो ना। हमें पता है क्या लगता है कि हाँ ये इंसान यार बाद में बोल रहा है अभी, क्या जब आप पहले जब फेल हुई थी तब भी क्या आप इतनी ऑप्टिमिस्टिक थी, तब भी क्या ऐसे ही करती? तो उसका आंसर है हाँ यार, हाँ। मैंने नज़रें बदली तो मेरी लाइफ के नज़ारे बदले। मैं अपने बारे में वही बुरा फील करके सोचती रहती तो चीज़ें नहीं बदलती लाइफ में। मैंने 2020 में अपने लिए कुछ लाइंस लिखी थी। अपनी नाकामयाबी छुपाते छुपाते मैं थक गई थी। I was honestly tired of feeling bad about myself कि यार मैं फेल हो रही हूँ, मेरे को अटेम्प्ट लग गए, मैं किसी से उम्र में बड़ी हूँ, मेरे आसपास वाले जो साथ में बैठते हैं वो मुझसे दो साल छोटे हैं, हर अटेम्प्ट में पास होते आए हैं। I was done with thinking all this. तब मैंने लिखा था, अपनी नाकामयाबी छुपाते छुपाते मैं थक गई थी। फिर मैंने अपनी हर नाकामयाबी के लिए खुद को माफ करके खुद पे प्यार जताया, अपने गिरे हुए आत्मविश्वास को फिर से उठाया, सब कुछ पुराना भुलाकर खुद को नए सिरे से जीना सिखाया। और उस दिन से मैंने अपनी हर सफलता के साथ साथ अपनी हर नाकामयाबी का भी जश्न मनाया। मैं फेल होने पर खुद को क्यों कोसूं यार? ठीक है, लोग मुझसे डिसअपॉइंट हो गए होंगे, पर मैं तो जानती हूँ ना कि मैंने मेहनत करी थी। अगर सफलता मेरी है तो असफलता यानी कि कोई फेलियर भी तो मेरा है ना। मतलब मैं सफलता तो ले लूँ, हाँ मेरे हिस्से की मैंने उठा ली और मैं फेल हो गई तो मैंने उसको छोड़ दिया, क्यों यार? Why people look up to me, I know this, why they look up to me, because I own my journey. लग गए नौ साल, मैं तो I wear it as a badge of honour now. काफ़ी लोग अभी लिंक्डइन पर भी बोलते हैं कि हाँ तो ऐसे तो बहुत लोगों के साथ हुआ, इसमें क्या नई बात हो गई, इसको किस बात का इतना फेम मिले जा रहा है। क्योंकि यार मैंने मैं देखती थी जब लोग कोई अपने नाम के आगे फर्स्ट अटेम्प्ट सीए लिखते थे बहुत लोग, तो मुझे ऐसा लगता था अंदर अंदर कि अगर मैं मल्टीपल अटेम्प्ट सीए बनी तो क्या मेरी औकात कम है क्या उनसे जो फर्स्ट अटेम्प्ट में बन गए।
I felt I am equal chartered accountant ना। पास होने के बाद तो मैं भी सीए हूँ, तुम भी सीए हो ना। तो मैं तुमसे कम सीए कैसे हुई कि आप फ़र्स्ट अटेम्प्ट सीए लिखोगे और मैं मल्टीपल अटेम्प्ट सीए हो गई तो मेरी हैसियत कम कैसे हो गई आपसे? मैंने तो इस पर काफ़ी पोस्ट लिख दी I was vocal I was vocal about it और मेरे जब मैं पास नहीं भी हुई थी, मैंने अपना फेल्ड वाली मार्कशीट भी उठाकर लिंक्डइन पर डाल दी थी कि this is my marksheet I own it मेरा कोई फेलियर है, मैं ओन करती हूँ। मेरा कोई लाइफ का रिजेक्शन है, मैं ओन करती हूँ उसको। सफलता मेरी है तो हर असफलता भी मेरी खुद की है ना यार। मैं क्यों अपनी लाइफ खत्म करने चल दूँ? मैंने तो मेहनत करी थी ना। I want this कि आप प्लीज़ खुद के लिए सॉरी फील करना या हम तो छोटे हैं, हम तो बेकार हैं, नहीं है कोई ऐसा। लोग जज कर रहे हैं, कर रहे हैं। अगर मैंने भी खुद को जज कर दिया तो मैंने अपने साथ कितना गलत कराना। तो खड़े हो अपनी सफलता के साथ साथ अपनी नाकामयाबी को भी जश्न मनाओ, फिर देखना लाइफ में कैसे बदलाव आता है, ठीक है? On that note this is CA Datta signing off for this video और आपको कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहिए do let me in the comment section down below और प्लीज़ बहुत बहुत खुश रहें और खुद के लिए बुरा ना फील करें। जो है, जैसा है, बहुत अच्छा है। खुद पे प्यार जताइए थोड़ा, तभी लाइफ में बदलाव आएगा। नज़रें बदलोगे तो नज़ारे अपने आप बदल जाएँगे। ओके बाय ध्यान रखो अपना।